ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को शुभ ग्रह माना जाता है। शुक्रदेव वृषभ और तुला राशि के स्वामी हैं। ये कुंडली में विवाह से लेकर संतान तक के योग बनाते हैं। शुक्र के प्रभाव से जीवन में सुख समृद्धि आती है। शुक्रदेव 17 मार्च को सुबह 2:49 पर कुंभ से meen rashi में गोचर करेंगे। ये meen rashi में 10 अप्रैल 2021 तक रहेंगे। तो चलिए बताते हैं शुक्र का ये गोचर किन राशियों के लिए तरक्की के रास्ते खोलने वाला है और किन लोगों को इस दौरान सावधान रहने की जरूरत है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं mesh rashi वालों की। शुक्र का ये गोचर mesh rashi वालों के लिए शुभ फल लेकर आ रहा है। कारोबार से जुड़े लोगों को विदेशी संपर्कों से लाभ मिलने की संभावना है। इस दौरान की गई विदेश यात्रा से भी आपको लाभ होगा। जॉब कर रहे लोगों की आय में वृद्धि हो सकती है। जीवन साथी के साथ चल रहे मतभेद खत्म होंगे और आपका रिश्ता पहले से मजबूत होगा। इस दौरान आपके खर्चे में बढ़ोतरी हो सकती है। इसका असर आपकी आर्थिक स्थिति पर पड़ सकता है। सेहत पर ध्यान रखने की जरूरत है। चलिए बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये गोचर कार्यस्थल में उत्साह भरा रहने वाला है। आपको पदोन्नति का भी लाभ मिल सकता है। मान सम्मान में वृद्धि होगी। कार्यक्षेत्र में आपकी अच्छी पहचान होगी। जॉब की तलाश कर रहे लोगों को इस दौरान अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। कारोबार से जुड़े लोगों को इस समय अच्छा आर्थिक मुनाफा हो सकता है। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो इस गोचर काल के दौरान आपका प्रेम प्रस्ताव स्वीकार हो सकता है। पुराने दोस्तों से मुलाकात हो सकती है। छात्रों को अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगली राशि mithun rashi वालों की। इस दौरान आपकी रचनात्मकता बढ़ जाएगी। आपको चीजों को और बेहतर तरीके से कर पाएंगे। अपने लक्ष्यों को पाने में कामयाब रहेंगे। धन के मामलों में वृद्धि होगी और आपको कार्यक्षेत्र में अच्छी उन्नति मिलेगी। जॉब बदलने के लिए ये समय अच्छा रहेगा। कई जातकों को विदेश से लाभ मिलने की संभावना है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे। परिवार के साथ कहीं घूमने की योजना बना सकते हैं। घर में खुशनुमा माहौल रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि kark rashi वालों की। ये गोचर आपका मजबूत धन योग बना रहा है। इस अवधि में कार्यस्थल पर आपके वेतन और पदोन्नति में वृद्धि होने की प्रबल संभावना है। समाज में मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। व्यापारी जातकों को इस दौरान काफी लाभ मिलने की संभावना है। इस अवधि में अपने कार्य से संतुष्ट रहेंगे।
आपकी सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। परिवार वालों और दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। ट्रैवल का योग है। छात्रों के लिए ये समय अच्छा है। चलिए बात करते हैं अगली राशि singh rashi वालों की। singh rashi वालों के लिए ये गोचर कुछ खास परिणाम लेकर नहीं आएगा। इस दौरान आपको कई चुनौतियों और उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। आपका आत्मविश्वास कम होगा और अपनी क्षमता का आकलन सही तरीके से नहीं कर पाएंगे। अपने दृष्टिकोण में सकारात्मकता लाने की कोशिश करनी होगी। अपनी इच्छा शक्ति को बढ़ाने से आपको इस अवधि के बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। कार्यस्थल पर सौहार्दपूर्ण माहौल बनाए रखें। इस गोचर के दौरान यात्रा करने से बचें। जीवन साथी के जीवन में समृद्धि आएगी। चलिए बात करते हैं अगली राशि kanya rashi वालों की। लोगों का आपकी तरफ आकर्षण बढ़ेगा। kanya rashi वालों के लिए कार्य क्षेत्र में लोग आपके कार्य पर गौर करेंगे और आपकी खूब प्रशंसा भी करेंगे। चलिए बात करते हैं अगली राशि kanya rashi वालों की। kanya rashi वालों के लिए बता दें, लोगों का आपकी तरफ आकर्षण बढ़ेगा। कार्य क्षेत्र में लोग आपके कार्य पर गौर करेंगे और आपकी खूब प्रशंसा भी करेंगे। नया व्यापार शुरू करने के लिए ये समय शुभ है। व्यापार के क्षेत्र में है उन्हें इस समय का सदुपयोग करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यह समय आपके लिए लाभ और नए अवसर के ढेरों मौके लेकर आने वाला है। इसके अलावा कुछ छोटी ट्रैवल आपको फलदायी परिणाम देंगी और आपके व्यवसाय के विस्तार में आपकी मदद करेंगी। इसके अलावा कुछ ट्रैवल्स आपको फलदायी परिणाम देंगे और आपके व्यवसाय के विस्तार में आपकी मदद करेंगी। यह गोचर व्यक्तिगत संबंधों के लिए भी बहुत शुभ रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि tula rashi वालों की। इस दौरान आपको अपनी सेहत पर विशेष ध्यान देने की जरूरत पड़ सकती है। इस गोचर के प्रभाव से आपको आंखों, सर्दी, खांसी और त्वचा से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान आपकी दिनचर्या व्यस्त और तनाव को बढ़ाने वाला साबित होगा। अपने आहार का उचित ध्यान रखें, खर्चों पर नियंत्रण रखें, वरना आपको पैसे उधार लेने की नौबत भी आ सकती है। आपके दुश्मन आप पर हावी होने की पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए आपको सावधान रहने की जरूरत है। कार्यक्षेत्र में अपने प्रयासों और कड़ी मेहनत से आगे बढ़ते जाएंगे। चलिए बात करते हैं अगली राशि brishchik rashi वालों की। यह गोचर आपके कार्यक्षेत्र में पदोन्नति और वेतन वृद्धि लेकर आ रहा है। साझेदारी में व्यापार कर रहे जातकों को इस अवधि के दौरान लाभ मिलने की संभावना है। निजी जीवन के लिहाज से brishchik rashi के जातकों के लिए यह समय काफी अच्छा रहेगा। किसी नए रिश्ते की शुरुआत हो सकती है। इस अवधि के दौरान आपको साथी का पूरा समर्थन मिलेगा। विवाद या मनमुटाव की स्थिति खत्म होगी। इस राशि के जातकों को गोचर का ज्यादा लाभ मिलेगा। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगली राशि dhanu rashi वालों की। इस गोचर काल के दौरान आपको अपने मातृ पक्ष से बहुत लाभ होने की संभावना है। इस दौरान आपके और आपकी मां के रिश्ते को भी नई दिशा और मजबूती मिलेगी। ये गोचर आपके परिवार में खुशियां लेकर आएगा। दोस्तों और रिश्तेदारों के लिए आप कोई छोटा सा आयोजन भी कर सकते हैं। आपके पार्टनर को उनके जीवन में उन्नति हासिल होगी। इसके साथ ही आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छे पल व्यतीत करेंगे। घर की सजावट या नवीनीकरण के बारे में सोच सकते हैं। भूमि और अचल संपत्ति की बिक्री और खरीद से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगली राशि makar rashi वालों की। इस अवधि के दौरान आपके भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते बेहतर और सौहार्दपूर्ण होने की संभावना है। इस समय अवधि में आप कार्य के लिए किसी ट्रैवल पर जा सकते हैं। इस गोचर के दौरान आपको नए लोगों या कनेक्शन मिलने की भी संभावना है। इससे आपको लंबे समय में सफल होने के कई नए अवसर मिल सकते हैं। आपकी रचनात्मकता और बढ़ेगी, जो आपके करियर को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। makar rashi के शिक्षा से जुड़े जातकों को अपार सफलता मिलने की संभावना है। चलिए बात करते हैं अगली राशि kumbh rahsi वालों की। इस अवधि में आपको वित्तीय लाभ और मुनाफा होने की प्रबल संभावना है। आपको पैतृक संपत्ति या अपनी विरासत से अचानक कोई लाभ मिल सकता है। कुछ जातक इस दौरान नए वाहन खरीद सकते हैं। आप अपने परिवार पर पूरा ध्यान देंगे। आप किसी संपत्ति या निवेश योजना में अपने पैसे का निवेश करेंगे, जिससे आपका भविष्य भी सुरक्षित रहेगा। किसी रिश्तेदारों और परिवार के सदस्यों के साथ मिलने और सामंजस्य बनाने के लिए यह एक शुभ समय है। इस दौरान आप घर में कोई शुभ या धार्मिक आयोजन भी कर सकते हैं। व्यवसाय के जुड़े इस राशि के जातकों को उनके परिवार की तरफ से आर्थिक मदद मिलेगी। चलिए बात करते हैं अगली राशि meen rashi वालों की। इस दौरान आपको अपने सेहत पर ध्यान देने की बहुत जरूरत है। आप कई तरह की शारीरिक बीमारियों से भी पीड़ित हो सकते हैं। अपने खान पान का खास ध्यान रखें और अपने फिटनेस स्तर को बेहतर बनाने के लिए नियमित रूप से व्यायाम करें। इस गोचर के दौरान आपको आपके भाई बहनों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। meen rashi के कुछ जातकों को कहीं से अचानक लाभ मिलने की संभावना है। नया कारोबार शुरू करने के लिए यह समय अच्छा है। आपकी वित्तीय स्थिति स्थिर रहेगी। यह समय उन लोगों के लिए भी अनुकूल साबित होगा जो अपने रिश्ते को अगले स्तर पर ले जाना चाहते हैं। बता दें कि हमें पूरी जानकारी वेबसाइट्स और अन्य जगहों से प्राप्त हुई है। जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। next9spiritual की रिपोर्ट।